नमस्कार दोस्तों, मैं फार्मासिस्ट Pranjali Satpute मेरे इस चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Solvin Cold DS syrup के बारे में, जो कि एक पीडियाट्रिक सिरप है जो बच्चों में यूज़ किया जाता है। सो दोस्तों, आगे हम इस वीडियो में इसी सिरप के बारे में पूरी डिटेल में जानकारी लेंगे कि इस सिरप को बच्चों में कब और किन कंडीशन में दिया जाता है, यानी कि इसके उपयोग क्या है और इसको नॉर्मली कितनी मात्रा में दिया जाता है, यानी कि इसका Dose क्या है, और साथ ही हम इसके साइड इफेक्ट प्रिकॉशन के बारे में बात करेंगे। सो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर आपको मेडिसिन एंड हेल्थ रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियोस देखने को मिलेंगे। सो दोस्तों, इस सिरप के साल्ट यानी कि Composition की बात की जाए तो इसमें paracetamol जो कि एक एंटीबायोटिक एजेंट है जो बुखार को कम करने का काम करता है, तो इस paracetamol को इस सिरप में 250 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में ऐड किया गया है। सेकंड साल्ट है जिसका नाम है Phenylephrine Hydrochloride, जो कि एक डिकंजेस्टेंट मेडिसिन है, तो इसकी मात्रा इसमें है 5 मिलीग्राम। एंड लास्ट Composition है जिसका नाम है Clorpheniramine Mealeate, जो कि 2 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में इसमें मौजूद है। दोस्तों, Clorpheniramine Mealeate ये भी एक प्रकार का एंटीहिस्टामाइनिक ड्रग है, एंटीहिस्टामाइन क्लास से बिलोंग करने वाला ड्रग है, जो कि red, itchy, watery eyes then sneezing से आराम दिलाने का काम करता है। सो दोस्तों, अब बात करते हैं इसके उपयोग के बारे में कि इस सिरप को बच्चों में कब और किन कंडीशन में दिया जाता है। तो दोस्तों, ये सिरप डॉक्टर द्वारा बच्चों को तब प्रिस्क्राइब किया जाता है जब किसी बच्चे को सर्दी, खांसी, बुखार हो जाती है, तो तब ऐसे कंडीशन में ये सिरप काफ़ी अच्छा वर्क करता है, काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है। दोस्तों, इसके अलावा इस सिरप का इस्तेमाल सिर दर्द, दांतों का दर्द, कान में दर्द, त्वचा में खुजली या फिर किसी प्रकार की कोई एलर्जिक कंडीशन हो, सर्दी के कारण बच्चों को सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो तब ऐसे कंडीशन में, ऐसे परेशानियों में ये सिरप बच्चों को प्रिस्क्राइब किया जाता है। दोस्तों, यदि Dose की बात की जाए, वैसे तो इसका Dose पूरी तरह से पेशेंट के मेडिकल कंडीशन के अनुसार आपके डॉक्टर तय करेंगे, लेकिन यदि नॉर्मल Dose की बात की जाए तो जो बच्चे 2 से लेकर 5 साल के उम्र तक है उनमें ये सिरप 2.5 ml दिन में 2 बार दिया जाता है, सुबह शाम। और यदि बच्चा 5 ईयर से ऊपर है तो उसे 5 ml दिन में 2 बार दे सकते हैं। दोस्तों, साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो इसके कारण बच्चों को नौसिया, वोमिटिंग यानी कि मतली उल्टी हो सकती है, then चक्कर आना, सिर में दर्द, स्किन पर रैशेस, ये कुछ साइड इफ़ेक्ट नज़र आ सकते हैं। ध्यान रहे दोस्तों, इस सिरप को हमेशा डॉक्टर के सलाह पर ही ले और इस सिरप को डेली लेने से या इसके ओवरडोज के कारण बच्चे का लीवर डैमेज भी हो सकता है। साथ ही एलर्जिक रिएक्शन लाइक फेस पर सूजन हो सकती है और सांस लेने में भी बच्चे को दिक्कत आ सकती है। सो इसे हमेशा डॉक्टर की सलाह पर ही ले। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope you like this video. If so then don't forget to like, share, comments and of course subscribe our YouTube channel for medicine and health related videos. Thank you.